लगबग चार अजार से अधिक प्रती भागियों ने भागिदारी किये हैं, हमारा सभागार छोटा पड़ गया पुर्य प्रदेश के अलावा, मैं आपको बताना चाहूँगा कि 10 से जादा राज्यों के निवेश्कों ने इसके सर्वाजिता किये मध्य प्रदेश के रिमाजले में बुद्वार को शेत्रिय उत्यों कॉंक्लेफ के पाचवे संसकरण का आयोजन हुआ जिसमें प्रदेश के मुख्यमंत्री ने ना केवल सक्रियता दिखाई बलकि बताया कि किस तरह ये कॉंक्लेफ प्रदेश के लोगों के लिए सौगार लेकर आने वाला है मुख्यमंत्री ने आयोजन में भाग लेनी के बाद मीडिया को संबोधित करते हुए बताया कि कॉंक्लेफ में 31,000 करोड रुपए के निवेश प्रस्ताफ प्राप्थ हुए हैं जिससे प्रदेश में करीब 28,000 रोजगार मिलनी की संभावना है शेत्री उद्योग कॉंक्लेफ का पांचवा संसकरन रिवा के कृष्णा राज कपूर आडिटोरियम में आयोजित किया गया और इसमें दस से अधिक राज्यों की उद्योग पतियों और निवेशिकों ने भाग लिया है कि इस ब 옷 अन्यूप की दिशनूपार से खिकार से मोखल बना रिवा में पेली बार इसके पूर्रेश का विला जिसके मात्यम से हमारे रिवा अंचल में रीवा सिदी शिक रोली पूरे संभाख सतना अ उत्तों की क्रांगती की दिसा में ये बहुर बड़ा कदम था चेतर से उतने अच्छा आया हमारी उम्मीद से बढ़कर के पजियन हुए हैं और पजियन भी कितने हुए हैं अंदाज लगा सकते हैं इस बात का कि निवेश को और जा हमारे उत्रोस्तक्यों का जो उत्सा है लगबग चार अजार से अधिक नसी भागियों ने भागिदारी क तो हमको आपने बिठाने की जगे कम पढ़ रही लेकिन उसके बाद भी लोगों को उत्सा कम ने हुआ और ना केवल हमारे वीवाज चलके बल्कि पूरे प्रदेश के अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा कि 10 से जादा राज्यों के निवेश को ने इसके सर्वाजिता की मुख्यमंद्री ने उमीद जताई कि निवेश प्रस्ताव प्रदेश में और द्योगिक निवेश एकाई के लिए नई ताकत बन कर उबरेंगे और विंद शेत्र की बहचान भी बनेगी इस दोरां सीम यादव ने विंद शेत्र के विकास के लिए कई घोश नाएं भी की जो हमने पहले से डिसाइड किया आज पाच्वे नंबर का था और इसकी खास बात यहीं रही है कि पहली बार होने वाली इंडस्ट्री का अंक्लियों में भी जिसमें से डिस्पांस आया है यह डिस्पांस बताथा कि यह बारबात कि और ऐसी आने का उसर पर दुबारा भी हम इस प्रकार से इस पुक्रम को जारी रखेंगे यह बदलते दोर का समय है सुष्प्रधान मंत्री के ने तरफ में इसी प्रकार से लगाता राके बढ़ने की जरुवत है जैसा कि मैंने आज पने वक्तर में गोशना की थी हमारे इस दीवा के अंडर इंलेट कंटेंडर ड देने हैं और यहां से एक्सपोर्ट सुटा को बहाल करने के लिए एक की जगे दो जगे इंडलेंड कंटेंडर डीको का निर्मान किया जाए यहां यहीं नहीं आई यहीं आई सीदी के साथ मुड्री मोडल लाजिस्टिक पार्क का निर्मान भी किया जाएगा आज ही हमने जिला रीवा संभाग के सिद्रोली, सीदी, मोगवज, मेहर जिले में, MSME, विफार्ट के ओदो की प्षेतर ही जहां ओदो की प्षेतर नहीं है में नभीन ओदो की प्षेतर बनाने की बहुटना की गई है जिला रीवा और संभाग की प्षेतर के अलावा नभीन ओदो की प्षेतर की रीवा और संभावना है देशी विदेशी प्रेटकों का आकर सिद करने के लिए विशेश टूर पे केज़ और प्रक्टिन सकिट बनाए जाएगे देश के अन्नी सहरों और विदेशों में भी इसका प्रचार प्रसार किया जाएगा संजय दुबरी नेशनल पार्क के आसपास अंतराश्टी इस तरकी प्रेटक गतिविदियों का केंद्र बनाए जाएगा विदे में निजी निवेश के बेहतर से प्रयास के लिए बहतर होटल, डिसॉर्स, परेटक की परियोजना विक्सित करने के लिए परेटक निवेश नेती और अधिक आकर्षित करने जा रहा है खास करके यहां की जो रिजनल कांटियव की गए इसमें नवकार्णी हो जाके निवेस में आते दिक रूची ताफ तुदिये